अगर आप बंधन बैंक में डाटा एंट्री ऑपरेटर के पदों पर भर्ती होना चाहते हैं, जॉब करना चाहते हैं, तो इस पोस्ट को पढ़िए। इस पोस्ट का लिंक वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, जहां से क्लिक करके आसानी से इस पोस्ट को रीड आउट कर सकते हैं। इस पोस्ट पर आने के बाद में आपको स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पर सारी जानकारी आपको स्टेप बाय स्टेप बताई गई है। ऑनलाइन आवेदन करने की बात करें तो ऑनलाइन आवेदन 28 अप्रैल 2023 से शुरू कर दिया गया है। वहीं अंतिम तिथि 31 मई 2023 है। यहाँ से स्क्रॉल डाउन करना है। यदि आप बारहवीं पास हैं तो आसानी से आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। ऑनलाइन फॉर्म भरने के लिए नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद में यहाँ पर देखिए इंपॉर्टेंट लिंक मिल जाता है। यहाँ पर देखिए क्लिक here के बटन पर आपको क्लिक कर देना है। तो चलिए मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक here के बटन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने सारी डिटेल्स दिया गया है। यहाँ पर देखिए Apply Online करने के लिए शुरुआत तिथि है जो कि दिया गया है। यहाँ पर देखिए एक सौ उनसठ पोस्ट है। यहाँ पर सैलरी दिया गया है चौदह हज़ार पाँच सौ से बाईस हज़ार छः सौ तक सैलरी आपको मंथली मिलेगी। यहाँ पर देखिए बंधन बैंक के लिए यह वैकेंसी निकाला गया है। जॉब टाइटल यहाँ पर बताया गया है और यहाँ पर देखिए डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए बताया गया है कि इस पदों पर आप आवेदन कर सकते हैं। वहीं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है बारहवीं पास। यदि आप बारहवीं पास हैं तो इस फॉर्म को आसानी से भर सकते हैं। नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद में यहाँ पर पूर्ण जानकारी आपको दी गई है। यहाँ पर देखिए कैटेगरी दिया गया है general, OBC, other, SC, ST सभी भर सकते हैं इस फॉर्म को। वहीं एज लिमिट की बात करें तो यहाँ पर देखिए 18 वर्ष से 32 वर्ष की उम्र के जो भी व्यक्ति हैं वो भर सकते हैं। आपकी जन्म 28/4/2091 से लेकर 28/4/2005 तक के बीच में होना चाहिए। यदि आप संपर्क करना चाहते हैं, कुछ जानना चाहते हैं तो हेल्प डेस्क टीम से आप संपर्क कर सकते हैं। यह रहा नंबर। यहाँ पर देखिए आपको मिल जाता है ईमेल आईडी, यहाँ पर आप मेल भी भेज सकते हैं। Apply Online करने के लिए यहाँ पर लिंक मिल जाता है अप्लाई का, इस पर आपको क्लिक कर देना है। अप्लाई के बटन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का गवर्नमेंट के ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाता है। दोस्तों यहाँ पर नेशनल करियर सर्विस या गवर्नमेंट भारत सरकार का यह वेबसाइट है, यह तनिका भी फर्जी नहीं है। आपको निश्चित रहना है, आपको 100% आप भरोसा इस पर कर सकते हैं। यदि आपके पास पहले से यूजर आईडी पासवर्ड है तो यहाँ पर यूजर नेम और यहाँ पर पासवर्ड दर्ज करके यहाँ से लॉगिन कर लेंगे। यदि आपके पास यूजर आईडी पासवर्ड नहीं है तो न्यू यूजर यहाँ पर साइन अप के बटन पर आपको क्लिक कर देना है। साइन अप के बटन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए आप जो भी है इसमें से सेलेक्ट करें। मैं पहले वाले ऑप्शन को यहाँ पर सिलेक्ट करने वाला हूँ। यहाँ से एक आईडी सेलेक्ट करना है, जैसे कि UAN number, PAN card, other आपको सेलेक्ट करना है। इस तरह से आसानी से सेलेक्ट करके आप अपना अकाउंट यहाँ से क्रिएट कर सकते हैं। हमारा अकाउंट क्रिएट है तो यहाँ से मैं बैक आता हूँ। बैक आने के बाद में यहाँ से लॉगिन कर लेता हूँ। यहाँ पर टाइप करता हूँ यूजर नेम, यहाँ पर पासवर्ड दर्ज करता हूँ और साइन इन बटन पर क्लिक कर देता हूँ। साइन इन बटन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको ओटीपी एक दर्ज करना है जो कि ईमेल पर गया होगा और वेरीफाई बटन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर देखिए इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाता है। आगे बढ़ने के लिए देखिए क्लिक here to proceed यहाँ पर लिखा गया है, इस पर आपको क्लिक कर देना है।
यहाँ पर देखिए प्रोफाइल कंप्लीट करने के लिए कहा जा रहा है, तो यहाँ पर देखिए मैं प्रोफाइल कंप्लीट कर देता हूँ। जॉब के लिए इंटरेस्टेड है तो यहाँ पर यस नो में आप जवाब देंगे। यहाँ पर आप रिलीजन सेलेक्ट करेंगे जहाँ से आप रहने वाले हैं। यहाँ पर प्रोफाइल कंप्लीट करने के बाद अपडेट कर देना है। दोस्तों यहाँ से जॉब के लिए अप्लाई करना बहुत ही आसान होता है। इसके पहले आप प्रोफाइल अपडेट कर लीजिए, क्योंकि पहले से प्रोफाइल अपडेट रहता है तो वही प्रोफाइल आपको अप्लाई कर देता है। प्रोफाइल अपडेट पर यहाँ पर आपको क्लिक करना होता है। प्रोफाइल अपडेट करने के लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना होता है। देखिए प्रोफाइल अपडेट का एक बटन है, इस पर क्लिक करने के बाद आसानी से आप प्रोफाइल अपडेट कर दीजिए। जो भी प्रोफाइल में मेंशन है यहाँ पर दोस्तों अपडेट कर देंगे तो आपका प्रोफाइल अपडेट हो जाएगा। इसके बाद में आप जब भी जॉब के लिए अप्लाई करेंगे तो ऑटोमेटिक अप्लाई हो जाएगा। यहाँ तक आने के बाद आपको फिर मेरे वेबसाइट पर आना है, Website Hindi पर, और यहाँ पर क्लिक here पर क्लिक करना है अप्लाई करने के लिए। आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाता है और यहाँ से अप्लाई बटन पर क्लिक कर देना है। याद रखिएगा यह लॉगिन करने के बाद ही कीजिएगा तो बेहतर होगा। यहाँ से अप्लाई करने के लिए आगे बढ़ने के लिए कंटिन्यू एंड अप्लाई इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाता है। यहाँ पर देखिए अप्लाइड लिखा हुआ है। यदि नोटिफिकेशन जो भी आएगा हमारे ईमेल पर आएगा। यहाँ से प्रिंट निकालना हो तो यहाँ से प्रिंट आउट निकाल के आप फ्यूचर रेफरेंस के लिए रख सकते हैं। यहाँ से सेव बटन पर क्लिक करके आप कहीं भी डेस्कटॉप पर सेव कर सकते हैं। अब मैं ईमेल पर आता हूँ, ईमेल खोल के ओपन करता हूँ। ईमेल खोलने के बाद में यहाँ पर देखिए एक मैसेज भी प्राप्त हुआ है, इसको मैं ओपन करके आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर एक मैसेज प्राप्त हुआ है, thank you for your application of Bandhan bank. यहाँ पर डायरेक्ट दिया हुआ है, फ्रेशर के लिए जॉब है। दोस्तों यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन प्राप्त होगा, समय समय पर आप ईमेल चेक करते रहेंगे तो आपके लिए बेहतर होगा। इस वीडियो में बंधन बैंक में आवेदन करने का तरीका बताया हूँ कि डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए ऑनलाइन आवेदन कैसे करें। दोस्तों बहुत ही आसान सिंपल है, केवल आपको फॉर्म अपडेट करने में, जो भी प्रोफाइल अपडेट करने में समय लगता है वही समय लगता है। यहाँ पर आप प्रोफाइल अपडेट कर देंगे तो आपका काम बन जाता है। इस वीडियो से संबंधित कोई भी सवाल या सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में बताएं। मिलते हैं नई वीडियो में, धन्यवाद।